हे माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे एंड हेल्दी होंगे। सो फ्रेंड्स, ये इवनिंग का टाइम था। यहाँ यहाँ पे ना कल, ये कल का क्लिप है, तो कल मौसम यहाँ पे थोड़ा सा बिगड़ा हुआ था। मीन बादल गरज रहे थे, बारिश हुई थी बट बहुत ज़्यादा नहीं हुई थी, फिर भी राहत क्या था, वेदर थोड़ा सा ठंडा हुआ था। इस वजह से सबका मूड क्या है कि नहीं, हम चावल नहीं खाते हैं, बिकॉज़ जनरली मेरे घर में ऐसा होता है कि हम रोटी चावल दोनों बनाते हैं। मेरे जो मम्मी पापा हैं, आई मीन मेरे सास ससुर, वो रोटी खाते हैं एंड बाकी सारे मेंबर चावल खाना पसंद करते हैं रात को। और तो मौसम ऐसा था, इस वजह से हमने कहा कि ठीक है, हम आलू का पराठा बनाते हैं। एंड यहाँ पे मैंने आलू का पराठा बनाने के लिए चार बड़े बड़े आलू बॉयल करने के लिए कुकर में दे दी थी। मैंने चार बड़े बड़े आलू दिए थे बिकॉज़ मुझे छः सात मेंबर के लिए आलू का पराठा बनाना था। एंड उसे बॉयल करने देने के बाद मैं यहाँ पे आटा गूंद लेती हूँ। तो यहाँ पे मेरा आटा गूंदना भी हो गया और जब तक मेरा आटा आटा गूंद रही थी तब तक मेरे आलू भी बॉयल हो चुके थे। तो अब मैं इन्हें अच्छे से छुड़ा लूँगी। जनरली मैं ऐसा करती हूँ कि आलू छुड़ाते टाइम मैं उसमें ठंडा पानी डाल देती हूँ ताकि वो थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो छुड़ाने में आसानी होती है, अदरवाइज़ वो बहुत ज़्यादा गर्म रहता है। एंड यहाँ पे मैंने आलू छुड़ा लिया और जब मैं ये सबको मैश कर रही थी ना तो मुझे लगा कि कैमरा ऑन है बट वो रिकॉर्ड नहीं हो रहा था। एंड मैंने इसमें जितने इंग्रेडिएंट्स थे जो मुझे इसमें इंक्लूड करना था मैंने वो सबको डाल दिया था। तब मैंने, मुझे ये ख्याल आया कि नहीं, कैमरा ऑन नहीं है। तो मैं बता देती हूँ कि मैंने इसमें गाजर, ये ऑप्शनल है, आप इसमें ऐड नहीं करो तो भी चलेगा, बट क्योंकि बच्चे भी खाने वाले थे तो मैंने इसे और थोड़ा हेल्दी बनाने के लिए मैंने एक बड़ा गाजर को कद्दूकस करके डाल दिया है। दो बड़े बड़े प्याज को छोटे छोटे टुकड़ों में काट के डाला है, थोड़ा सा धनिया पत्ता जस्ट फॉर गार्निश, एंड दो मिर्चें दिए थे, छोटा छोटा मिर्चा दिए थे बिकॉज़ बच्चे भी इसे खाने वाले हैं। एंड अच्छा से मैं इसे मैश कर दूँगी क्योंकि बड़े बड़े आलू थे तो जो सेंटर वाला पोर्शन रहता है ना वो अच्छा से बॉयल नहीं हो पाया रहता है, तो मैं इसे हाथ से अच्छा से मसल दूँगी। मैश करने के बाद यहाँ पे मेरी जेठानी जो है वो चूल्हा जला रही थी। आ, मैंने कहा था यहाँ थोड़ा सा बारिश हुआ था मेरे यहाँ, तो इस वजह से जो आंगन है ना जगह जगह पे गीला है। <clears throat> एंड यहाँ पे चूल्हा जलाने, चूल्हा हमारा जल चुका है और मेरे सारे जो मतलब इंग्रेडिएंट्स हैं जो जिससे मैं aaloo pratha बनाने वाली हूँ वो सब कुछ तैयार है। यहाँ पे मैंने रिफाइंड ऑयल ले लिया है। बहुत कोई घी लेते हैं बट मेरे घर में घी का जो स्मेल होता है ना वो पसंद नहीं करते हैं सब, इसलिए हम घी अवॉइड करते हैं। कुछ कुछ जैसे सेवई हो गया या सूजी, उसमें हम घी देते हैं, अदरवाइज़ हम रिफाइंड ऑयल से ही ये सब करते हैं। तो मैं यहाँ पे कर रही थी एंड जो पराठे थे ना वो बहुत सॉफ्ट बने हुए थे, काफ़ी अच्छा लगा सबको। एंड <clears throat> ये बाहर का क्लिप है। मेरा फ़ोन ना थोड़ा सा वो साइन कर रहा था, इस वजह से ये जो सेकंड मतलब इधर साइड भी आग जल रहा है इस टाइप का दिख रहा है। थोड़ा सा फ़ोन का कैमरा पुराना हो गया है, चार साल होने वाले हैं मेरे फ़ोन को अक्टूबर में, इस वजह से इसकी कैमरा क्वालिटी थोड़ी सी लो हो गई है। आ, मतलब बहुत अच्छा फ़ोन नहीं है, सो इसलिए यहाँ पे साइन कर रहा है, तो प्लीज़ आप उसे मैनेज कर लेना। And thank you so much for watching this video and मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बाय बाय।